बैंकों का राष्ट्रीयकरण क्यों हुआ था, यह भी आपको बताते हैं आखिर क्यों बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। IndiraGandhi ने 1969 में 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया था। 1980 में 6 और बैंकों का राष्ट्रीयकरण IndiraGandhi ने किया। गरीबों को फायदा पहुंचाने के लिए बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया।
नेशनलाइजेशन के बाद क्या हुआ? सरकार ने जितना भी पूंजी का फ्लो होता है इकोनॉमी में, जिस तरीके से पूंजी एक सेक्टर से दूसरे सेक्टर में जाता है, वो अपने अधीन ले लिया। ये बहुत जरूरी है, इसको समझना जरूरी है। ये जरूरी इसलिए है ताकि सरकार तय कर पाए, पूरा पूरी सोसाइटी तय कर पाए, पब्लिक तय कर पाए कि किस सेक्टर को पूंजी मिलनी चाहिए। सिर्फ प्रॉफिट या मुनाफा कहां हो रहा है वहीं पे पूंजी जाए, ये ना हो। खैर, साथ में एक और चीज जो हुआ, जैसे मैंने कहा, ये प्रायोरिटी सेक्टर्स को जो पैसा मिला, एक प्रायोरिटी सेक्टर जो ये था वो है कृषि। कृषि को मिला और गरीबों को भी बैंकिंग का एक्सेस मिला। एक तो कृषि को मिला, साथ में गरीबों को भी बैंकिंग का एक्सेस मिला। बैंकिंग का एक सामाजिक रोल है, एक सोशल रोल है, वो सिर्फ मुनाफा कमाने के लिए नहीं है, जो कि प्राइवेट बैंक का बेसिस है। प्राइवेट बैंक क्या करती है? सिर्फ मुनाफा कमाने के बारे में सोचती है। सरकारी बैंकों का सोशल रोल ये है, सामाजिक रोल ये है, गरीबों तक बैंकिंग पहुंचाना, कृषि तक बैंकिंग पहुंचाना, जो प्रायोरिटी सेक्टर है, जो हमारी इकोनॉमी के लिए जरूरी सेक्टर है, वहां तक लोन पहुंचाना।